झालब नमश्कार दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको बताती हूं कि रेकी में ओर act लेन्िंग कैसे की जाती रेकी मेन ओर अठिनिग एक बहुत वी मिकनद प्रुआ आ एक बहुत भी में तोली ओर्दं मतर को आना हमारा भी शेडू है किसारा से? हमारा शरीफ स्वस्थ है, निरोगी है, रेकिया नहीं बुकष भी और हमारे नीन है, बहुत आछी की दुखी रहेगी लेकिन यद करनका है परेशानिया है यद कि बाइब चाहिम से परेशान है कहीं जुण हमार और् ribba करते हैं जिसने की एक जिज़ और कि आखे और ओर्रब्र कुरने करते क्यों हैं उसका इंपोर्टिन कारण है कि कोई भी बीमारी हमारे शरीर तो यदि हमारी और और्हें से अपाइगी तो कोई भी बिमारी हमारे शरीर तक नहीं आपाएगी जुश्ज भीओने शरीर के अंदर हैं अबी वो भी बिमारी और बिंग से दूर गूनी लगेंगी और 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 ख्लीनिंग क्यों जरूरी है इसमें आपको पने दूसरे वीडियो में किसी में बताऊंगी इसमें आपको बताते हूं कि आखे और ग्रीनिंग की कैसे जाती है दिखें अगर आप फस्ट लेवल के स्टूडेंट हैं तो आपके पास चोकुरे सिंबल होगा सबसे पहले आप अपने हाथों को रगड़िए अपनी रेकिशक्ति को कॉल करिए आपको रेकी शक्ति को स्कानी करें धितित आप 1st लेवल के शिखा जैती है 1st लेवल पर ही तो आपको चोकुरे सिंबल मिल जाता है तो आप में डिकी शक्ति को कॉल करें ढूर का उंसाइब्स अपा ली जाiene का लेड़ दी içinde जब यह आप और टीक करते हैं तो आपको बहुत अश्जी तो आप ज़रुरी है कि जस्कमरे में भी आप में प्रेंट की या अपने पेशिन की थीलिंग कर लाई हैं तो आप उस कम्रें चार ओकोनों पर चोकुरे बना दीजिए उपर चट्पे भी आप चोकुरे ड्रॉ करिए जिससे आपके पास काफी पावर रहेंगा एक चीज और जो रिकी से जुरी होए नहीं तो मैं आपको उसका भी यूज बताती हूँ इस अब आप ब्लैक टर्मिलिन ले करें जब्ति और दिविद्स का ट्री जेंग तो एक ब्लैक टर्मिलिन लेकर इसको रूम के अप्ना। के अपमशर से कनेक्ट करतीजिए इसको आप प्रोग्राम होगर अगर आप क्रिस्टल थर्पी जानते हैं तब तो आपको क्रिस्टल करनी नहीं है तो रेकी सेंद लेवल में आपको एक सिमबल तो लेची तो होन्सा जैशो नेम से आप अपने इस क्रिस्टल को करें ब्लैक तबॉरे तर्मिलिन को करें अपने पास में ही रख दीजिए इसका तारण यह है कि आपपके पेशेंट से क्लाइन से जो भी निगेटिविटी निकले की वह ब्लैक टर्मलिन सोपता जाएगा और दूसरा जब आप क्लाइन की पूरी क्लीनिंग करतें उसके बाद आप अपनी पिस्टल को डी प्रोग्राम करतें या फिर नल के नीचे आप इसको दो दीजिए या इसको करतें नीचे लगा दीजिए तो जितने भी निकेटिविटी होगी वह इसमें से निकल जाएगी अच्छा अगर आपके पास ब्लैक टर्मलिन नहीं है तो आप एककाम यह कर सकते हैं कि आप बड़ी सी कटोरी में भग कर नमक रख लीजिए नीचे आप नमक रख लीजिए से आपके तयारीय नहीं है अगर आपकी और झालीया है अगर यह क्लीनिंग करने है लेकिन बहुत अच्छा होगा अगर आप पेशिट को खड़ा करके miracle tit तो उसका कारण यह है कि और पूरा क्लीन हो जाएगी अगर आप लेटागर ही लिंग करते हैं तो पीछे का जो पोर्शन है वह उतना अच्छी से क्लीन नहीं हो पाएगा तो हमेशा ह्याद रखें कि जब आप किसी की औरा क्लीनिंग करें तु प्रिफर ही तो आप क्लाइन को इससे खड़ा करिए अब आप एक काम करें एक बड़ा सा अगर आपके पास चोखुरे सिंबल है आप फस्मार पहें तो आपका सिर्फ चोखुरे सिंबल होगा लेखिन अ मत्र चुकुर बना दीजिए सद्धिर को स्थेरिविए अब आपको जीते हीलिंग करनी जैनी अगर आपके पास दैकल्म स्थेरिय प्रॉर्पक्र ऍसदिर आप इस Гाया बना थे पूरे क्लाइम के फिर ख३ स्थेर स्थेर करें आप जो को स्थिर करें पहले है, तो कोई बाद निए अगर आपके पास नहीं है आप चोकुरे बना दिजिए। अगर सेकंड लेजल तक के student है, आपके पास मात्रे चोकुरे है को आप सब्सक्राइब चोकुरे बनाय і ँस तरह से चोपुरे k intern, अब औरा cleaninky के लिए मतलब यह है कि आप negativity किसी की निकाल रहे हैं तो negativity हम जब भी निकालते हैं उकिका एंटिक्लाकवाइस निकालने के लिए हम चोकुरे का spiral चोकुरे यूज उस कटे दिक तो मतलब आपको spiral oni के नया सिंबल नहें हूता तो औरा क्लीनिंग में हम स्टाइरल चोकुरे यूज करते हैं क्योंकि हम निगेटिविटी पूरी कलेक्ट कर रहे हैं बड़ा सा चोकुरे पूरे शरीम में देने के बाद आप अपने क्लाइन के यहां से शुरू करिए आत्या चक्रा से शुरू करिए और इस तरह से चोकुरे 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 इस तरह से आप में हैंड्स की पोजिशन या अभी मैं एक हाथ से डॉल पकड़े हूई हूँ तो इसलिए मेरा एक हाथ खाली नहीं है बाकि आप इस तरह से करिए आप पूरा पूरा चोकुरे इस में आपका एसा शेक बनाएं और उन्ही ओंजे से हम किसी की ब्रशियं करते हैं, कंगली करते हैं उस तरह से पूरी और प्लिए और पूरी ओरा प्लिए निकाल रहे हैं मतलब आप अपनी प्रक्रिया ये रखिए कि आप पूरी गंदगी इस तरह से घटा करें और नीचे जो आपने नमक का बाउर रखा हुआ है उसमें छला दीजिए इस तरह से अब आप यहां से शुरू करें इस तरह से यहां से शुरू करके पूरा शरीर की क्लीनिंग करये यहां से शिरू करके चोकुरे चोकुरे आप आपको इस चोकुरे चोकुरे और इस तरह से क्लीनिंग करें आप इस तरह से गंदगी भरिये और यातो आप उसको उनिवर्स में है भाव रखिए जितनी भी गंदगी निकल रहे हैं आप क्लाइन की सारी गंदीगी नियेटिविटी ब्लॉकेज बीमारियां जो परेशानिया उसकी शरी बीमारिय उसकी शरीर में है यह सब निकल के यूरिवर्स में फूखते जाएं और अपने हाथ को रीचे इस तरह से बाउल में डालते जाएं तो पूरे शरीर की इसी तरह करना है आपको दो जार बार नहीं छोटे-छोटे स्पाइनल चोकुरे बनाएं जितने ज्यादा आप बनाएं उतनी ज्यादा क्लीनिंग होगी जैसे आपने ऊपर से शुरू किया ना यहां से आपने शुरू किया उसके बाद आप यहां आए ठोट पे अलग से दीजिए गले पे इस तरह से चोकुरे चोकुरे और इस तरह से आप क्लीनिंग की यह पक्रिया रखें जैसे आप जाल मतलब जैसे कंग करते हैं उस सारे से आप ऐसी निकाले और सारी निकाले लिए इस तरह हाथ में भरिये और यूनिवर्स में फूपते जा लहीं और अपने मन में यह भाव रखिए चारी गंदिगी निकल रही है आपका क्लाइन पूरी तरह स्वस्त हो रहा है उसकी सारी बीमारिया निकल के यूनिवर्स में जा रही है इसी तरह आप पूरे सर से लेकि पाउं तक की क्लीनिंग करिए पहले खड़ा कर के अपनी क्लाइन की उसके बार हैंस के पदर में करिए यहां से पूरी क्लीनिंग इसके पीछे से पूरी क्लीनिंग करें इसका एक विशेश फायदा यहां इस ज़र करने का होता है कि जैसे अगर मंदो आपके पेशेंट को विद्र संबंदी कोई भी परेशानिया है या वो हर्ट का पेशेंट है या उसके हर्ट में ब्लॉकेजिस हैं कुछ भी है तो वहां पर रेव की हैड़ी पर खूब क्लीनिंग करें इसी तरह क्लीनिंग करें और गंड़ी निकाल के यूनिवर्स में प्रेकते जाए तो इस तरह आप पूरा पीछे पूरा इधर उधर रूट चकां से लिए फिर पाउं पर क्लीनिंग पूरी तरह क्लीनिं क्लिनिंग करके युनिवर्स में ऐसे खुनके और हाथ भी अपना चैसे बीच बीच में बार अपना हाथ चाने जैसे आप कोई गंदगी छुड़ा रहे हैं और वासतर पर और चुपरे श्यूपरे और चॉकुरे डाल गये तो आप यह निकालते जाए जब इतना यह आपकी प्रक्रिया हो जाए आके भी पीछे भी पूरी क्लिङिग हो जाए उसके बाद आप नit 10 को कुरे डालिए deaf surprised चोकुरे, सील्ड, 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 यदे आप हीलिंग देना चाहते हैं, अगर आप और आप हीलिंग के बाद हीलिंग भी देना चाहते हैं, तो फिर आप हीलिंग दीजिए, जिसी अंग पर आप हीलिंग देना चाहते हैं, आप सोलर प्रेक्सिस पर देना चाहते हैं, यहर् आपने क्लीन कर दिया वहां तक उतना हो गया है उसको आपने सीवर कर दिया अब और गंदिगी उसमें नहीं आए और एक बार करने से नहीं चलेगा आपको कई दिन करनी पड़े भी अच्छे रिजर्स पाने के लिए आपको कम से कम आदा घंटे चोटे-चोटे बहुत चोट ऊच्छे चोटे बनाये और और अपको रिजर्स में दिए और थे इस चोटे चोटे बनाये और और वालंगे तब आपको दिन साथ मिलें गैप करने से रिजर्स मिली लकिन है कि बहुत शारे इनूले आपको समझ ही नहीं आएगा, क्योंकि जितनी भी बिमारिया हैं, हमारे शरीर के इनी साथ चक्रों से जुड़ी हुई हैं, और अगर आपको सुरक्षा चक्र बनाना आता है, तो आप इसमें सुरक्षा चक्र भी बनाके और उसको पूरी तरह से सीड़ कर दीजिए, यह आपक कि प्रोसेस होगी, इसके बाद आपको क्या नहीं है, यह तो और आपकी होई, जो आपको करना है वह यह, कि यह जो बाउर रखी होई है, यह इसमें नमस भरा था और इसमें गंदिगी आपने डाली, तो सबसे पहले तो इसको किसी नाली में, वाश वेशिं में, सिंक में इ यह वाश को कि देजिए उसके बाद आप अपने हाथ यहां द पूरे अपनी हाथ भ़ए पूरी अपनी सफाई करीगे, और सबसे पहले जब भी आप इसी के औराई कलें, अपने आपको लॉक करके ज़एघर्गी आप पूरे आपको सुरथ्षा चखर चक्र में, या पिरा करना है ताकि इस क्रिस्टल को आपके किसी दूसरे क्लाइन के लिए भी इसको आपको डी प्रोग्राम कैसे करेंगी आप इसको पानी के नीचे ले जाकर इसको भी थोड़ा दे नल के नीचे रहने दे ताकि इसमें पूरे गून की वातावरन की जितनी भी गंदगी सोकी है त तो उस गंदगी को निकाल दे और साथ ही इसको डी प्रोग्राम कर दीजिए पूरी गंदगी को नाली में बहचाने दीजिए तो इस तरह से दोस्तों रेखी में औरा क्लीनिंग की जाती है और दिमें आपने वीडियो में आपको दीरे दीरे बताऊंगी लेकिन यह एक अप् झाल उस समपदगार से दीजिए धन्यवाब